कि यस तो हमारा चैप्टर इसे फंडामिंटल इस ऑफ लाइफ सेल में हम देखने जा रहे है एक्टिविटीज फर्स्ट एक्टिविटी देखते है एक्टिविटी 5.1 टेक्स्ट बुक में पेज है 49 ओके सो क्या बोल रहे हैं मतलब ओनियन बल्ग है अभी यह से सुनो और समझो डायरेक्टली एक्टिविटी तुमें एज़क्टिविटी तुम पूछेंगे या नहीं पूछेंगे 10th में board में पूछते हैं, तो तो फिर तुम्हें prepare करना है, 10th में board में पूछते हैं, तो वहां तो मैं बोली दूँगा कि यह सब तुम्हें आना चाहिए, otherwise कई-कई school में वो पूछते ही नहीं, क्योंकि उसमें एक activity तो यही chapter में ऐसी है, कि इंटरनेट पे search करो, कि electron microscope क्या होत तो अब ऐसा तुम्हें exam में पूछने का कोई meaning नहीं है, otherwise अगर पूछना ही है, if you expect कि students को पता हो, what is electron microscope, तो पहले से बता दो, so for that, हम तो discuss कर रहे ही वाले हैं, but वो हम समझने के लिए discuss कर रहे हैं, तुम्हें वो याद रखना है, और फिल लिखना है या नहीं, वो एक बा activity लेकिन, ऐसी activity देते भी नहीं है, तो अभी है, तो जो भी है हम discuss करते हैं, first activity, let us take small piece of, small piece from an onion bulb, onion bulb लिया है, with the help of a pair of forceps, तो मतलब forceps ऐसे pair होता है, यह जैसे doing लिए, pair होता है, तो ऐसे करके ऐसे पकड़ते हैं, okay, ऐसे पकड़ते हैं, biological lab में जाओगे, तो यह सारे instruments तुम्हें देखने को मिलेगी, जिसे मैंने पहले भी एक बार कहा था, अभी भी जब भी तुम school में suppose free lecture है, और मैं बोल रहे है सर बोल रहे हैं, क्या करना है, तो ऐसा बताओ, हर भर खेलने जाना है, खेलने जाना है, नहीं, ground पे जाना है, हर बार नहीं, बोलो union chemistry lab देखने के लिए ले जाओ, एक्टिविटि कहां कुछ करना है, कहां कोई practical करना है, सिर्फ देखने के लिए ले जाओ, chemistry lab, physics lab, biology lab, school में ह ऐों बीन ऑके जो जैसे भी होग चो टी ओर बडी वाटेवर couple слуш Update लिए लेज込ाओ तो तुम्हें यह सभी इंस्ट्रूमेंट के फैमेंट शनलेट किसेखलेंगे फिंपेट कैसे क्या मत एनुक्र की कई और के वह कंते है we can peel off the skin called यह skin को क्या बोलते है epidermis, okay याद रखने के जबरत नहीं है, याद रह जाए तो good या रह जाए तो exam में I don't think कि यह पूछेंगे so यह को skin है उसको क्या बोलते है epidermis, okay from the concave side मतलब अंदर वाले side, concave side मतलब क्या अंदर वाले side of the onion this layer, मतलब देखो एक onion तुने निकाल लिया है जो हम खाते है वो, okay अब उसके अंदर का भी part होता है और उसके बाहर का भी part होता है तो हम यह जो एक layer निकाल रहे है वो अंदर से निकाल रहे है this layer can be put immediately in a watch glass देखा फिल से वो बढ़ाया watch glass मतलब यह से कटोरी जैसा होता है लेकिन हमारी कटोरी जैसे इतना बड़ा नहीं होता एकदम छोटा, यह जो इतना होता है only this much, watch glass या इससे भी छोटा, इससे बड़ा नहीं हो तो उसमें डाल दो directly वो layer containing water, उसमें पानी है this will prevent the peel from getting folded or getting dry तो होगा क्या कि वो जो तुमने peel निकाला ना तो वो जैसे के cello tape हम निकालते हैं तो कभी-कभी cello tape एक दूसरे के एक साथ ही चिपक जाते हैं वैसे अपने-पने साथ ही चिपक जाए वैसा ना हो या उसके अंदर का पानी क्या होगा बाहर निकल जाए वो पर्टिकलर लेयर के अंदर के जो भी water content होगा moisture content होगा वो बाहर निकल जाएगा वैसा ना हो तो उसको तुरंदी क्या कर दो पानी में डाल दो तो वो folded भी नहीं होगी और क्या हो जाएगी मतलब उसके अंदर का पानी बाहर भी निकलेगा कि बाहर ही ज्यादा पानी है तो बाहर कहां से निकलेगा शायद बाहर का अंदर आ सकता है अंदर का बाहर तो जाएगा नहीं वो ही चीज़ बहुत है let us take a glass slide तो glass slide लो मतलब एक particularly glass slide मतलब एक sheet ही आती है बट glass की जो तुमें उसके उपर रख देनी है जैसे तुम्हारे spectacles होते हैं तो वो glass जोता है उसको रख दिया हमने उसके उपर वैसे ही तो उसको बुलते है glass slide उस वो रख दी put a drop of water on it उसके उपर drop of water रखते हैं and transfer a small piece of peel from the watch glass to the slide तो अब watch glass से slide पर हम वो रखते हैं make sure आगे देखते हैं okay so make sure क्या sure करना है हुने make sure that the peel is perfectly flat on this slide वो तो देखना ही होगा अगर peel folded हो जाएगा तो सही सही दिखने वाला नहीं है तो peel जो होगा वो straight होना चीए flat होना चीए a thin camel hair paint brush might be necessary to help transfer the peel मतलब एक brush भी होता है okay so क्या करते है उसे कि अगर peel जैसे तैसे इदर उदर चला जाए तो उससे क्या करते है हम address करके सही सही microscope के नीचे ले आ ले है now we put a drop of saffronine solution on this piece followed by a cover slip तो इसके उपर saffronine particular chemical आएगा वो इसलिए में बूल रहा हूं कि देखने के तुम जाओगे तो तुम्हें पता चलेगा कि अच्छा यह saffronine है फिर chemistry में भी different different type of chemical आएगे जिससे के color आएगा क्या आएगा color यह saffronine है उससे भी क्या होगा कि अगर directly जो है वैसा ही तुम देखोगे ना तो शायद तुम्हें सही सही वो जो cell हमें देखने हैं वो दिखाई देंगे नहीं तो उसको color कर देंगे कई होता है कि कई चीजे हमें जैसे के black और white देख रहे हम तो black और white में सही सही दिखाई देगा नहीं तो इसलिए हम उसको color कर देते क्या करते है color कर देते देखाई देंगे लेकिन black and white में नहीं दिखाई देगा ऐसा समझो कोई चीज ब्लैक ही यह यह मारकर यह पैन ब्लैक है उसको मैं अभी यहां पर यहां पर तुम इसली देख सकते हो क्यों कि पिछे white है और उसके आगे black है आगे जम जो ब्लैक बोड़ी और यहां पर ऐसे लटकी हुई होगी ना मारकर तो भी तुम्हारा ध्यान डायरेकली उस पर नहीं जाएगा जैसे कि यहां पर पड़ी हुई है ऐसे मारकर ऐसे है तो तुम बोड़ को देख रहे हो लेकिन तुम्हारा ध्यान जल्दी नहीं जाएगा मारकर के ओपर क्यों कि यह black और black क्या हो गया मैच हो गया रखना है समझने के लिए तो यह सब जब करेंगे जब तुम शायद 1112 में बायलोजी लो तो ऐसे एक्स्परिमेंट करने पड़ेंगे तो क्या है कि बबल नहीं रह जाने चाहिए तुमने यह cover रखा ना जैसे के हम mobile में screen guard लगाते हैं तो थोड़ा भी bubble ना रहे इसलिए वो ऐसे करके सारे bubble निकाल देता है side में से तो ऐसे ही bubble नहीं रहना चाहिए उसके accordingly हमें cover रखने है अब तुम देख सकते हो तो देखो we can observe this slide under a low power followed by a high powers of a compound microscope high power low power क्या है मतलब high zoom और low zoom ऐसा high power मतलब तुम बहुत detailed अंदर तक का देख रहे हो low मतलब थोड़ा उपर उपर से दिख रहा है तो वैसे high power मतलब electricity ज्यादा देदो के वैसा नहीं है okay zooming effect high power low power जैसे हम कोई movie देख तो नहीं बोलते के भाई resolution क्या है तो बोलेंगे 720px1080 अब तो 4K आ गया है तो और ज्यादा सबसे ज्यादा clear है ऐसे अभी उससे आगे भी कुछ आएगा like that okay now what do we observe as we look through the lens तो अगर अब हम lens से देखे तो हमें क्या देखने को मिलेगा वैसे देखने को मिलेगा यार okay चलो if the epidermal fold of the onion bulb is mounted on the slide and observed we can observe the following structures in the temporary mounting तो यह सब हमें देखने को मिलेगा okay तो क्या का देखने को मिलेगा epidermal cells which are slightly rectangular in cells तो हमें cells देखने को मिलेगे और slightly क्या होंगे वह rectangle हमारी ncati की गीवन है वैसे ही okay हाँ वह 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 उसके जैसे जैसे ही cell देखने को मिलेगे मिलेंगे समझ में आया फर्स्स पेज सेल है वीसे देखने को मिलेंगे आल दिसेल्स आर सिमिलर इन शेप एंड साइज तो सब में साइज नहीं है रहे हैं मतलब सेल्ट नहीं है एक जैसे, मतलब जो हमने सैफरेणिर का कलर किया, तो वो कलर कहां पर दिख रहा है, हमें नुकलियस के आसपास, मतलब सेंटर पर दिख रहा है, सैटो प्लाजम सराउंड दिन्यूकलियस, यह सब हमें देखेंगे, तो पता चलेगा ना, तो अब देखो, हमें स्टार्टिंग में यह एक्टिवीटी पढ़ते, हमें पता ही नहीं है क्या है सैटो प्लाजम क्या है नुकलियस यह वो, तो अच्छा हुआ हमने पूरा डिसकस कर लिया, अब तो हम पूरा सैटो प्लाजम में पढ़किया है, सैल वोल और सब कुछ पढ़किया है, तो सैटो प्लाजम सराउंड्स दी नुकलियस, अगर बहुत ज़्यदा हाई पावर में देखोगे तो, तो अच्छे से तुम नुकलियर को देख सकते हो, हाई पावर मेν, और ओटनीन वद इस लिए घृष। किसमें होगी हूँ है, सैल वन क्या सभी सैल में देखने को मिलेगी, नहीं मिलेगी। यह ओन्यं के सील में देखने को मिलेगी, सैल में मिरती है ना प्लाण्ट की एमेंरी में तोड़ा यह मैं इसलिह उस्ते में हो तीर सी ऋच्छ कई वहां मतलब एक्दम लेकिन अध़ाइड लेकर द ήड करी वरो के एक दम क्लीर नहीं आया याई है तो यह सारी चीजे हमें दिखने को मिलती है न्यूक्लियर साइट और और से सेल वाल भी देखने को मिलती है स्टेइन कहा हुआ न्यूक्लियर में और सेल जो है उसका शेप और सब कुछ यह लिखना है अगर ऐसा question पूछे तो इतना सब कुछ तो नहीं पूछेंगे लेकिन अगर तुम्हें ऐसा cell देखोगे तो तुम्हें कैक्टा देखने को मिलेगा तो यह ही answer है हमारा और यह हमारा basic है यह already आपने पड़ा हुआ है फिर से एक बार revision Living organisms are made up of cells हाँ Onion bulb 2 is made up of many cells which are of similar size the mounting of onion will shows the structure okay some organisms are made up of a single cell okay कौन कौन है उनके नाम Amoeba, Paramecium, Bacteria, Particular Bacteria भी होते हैं okay चलो they called unicellular organism Amoeba, Calimodomonas okay यह नाम याद रखना Calimodomonas okay तो वो तुम्हें नाम भले प्रोनाउंस करो ना करो spelling याद रखेना okay so Calimodomonas and Paramecium and Bacteria etc okay तो चारो चार नाम याद रख ले ना Majority of the living organisms are made up of many cells बहुत सारे organism Majority organisms तो कैसे होते हैं बहुत सारे cells से बने हुए मत्तब यह लोग तो बहुत कम है Unicellular organisms Earth में क्या है बहुत कम है अभी okay और Majority लिए जो है वो कौन से है Multicellular organisms है उनको multicellular बोलते हैं जैसे fungi, plants, animals मतलब यूमन भी अंदर ही आ गए तो fungi, plant, animals तो multicellular ज्यादा है मतलब अभी मैंने बोला Majority लिए और multicellular तो सब्सक्राइब करना यूमन तो microorganisms के numbers क काउंटिंग करें हम तो human तो हम तो कितना बोलेंगे सार हम तो बहुत ज्यादा है हम तो बहुत ज्यादा है अरे बहुत ज्यादा भी कुछ नहीं है मतलब हम कितने हैं around 750 करोड से कितने है अर्थ पर 750 करोड कौन यूमन्स 750 करोड में से 150 करोड तो इंडिया भी है 750 करोड में से 150 करोड इंडिया में है ओके तो मैं जब बोल रहा हूं कि multicellular organism मतलब not only humans सारे plants भी आगया अब बताओ भले ही हमने बहुत काट लिए फिर भी plants ज्यादा है यह humans ज्यादा है अर्थ को क्या लग रहे है humans ज्यादा है plants मतलब अगे सब कुछ आ गया ऐसे बड़े बड़े जो दिखते हैं वो trees वो सिर्फ plants ऐसा नहीं वोदा वोदा यह वो के 750 करोड से भी ज्यादा मतलब वो तो फिर जंगल में जाओ तो वैसे बड़े बड़े पेड़ दिख रहे होता ही साथ-साथ में छोटे-छोटे पी कितने सारे होता है और उसमें भी अभी तुम animal को consider करो तो animals में multicellular organism में ही आएंगे तो कितने ज्यादा है तो compare to them they are more compare to whom unicellular organism तो यह थोड़ा introduction and observation जो onion पील का था activity हमारी थी वो हमने discuss तो other activities and in-text and all questions तो अभी हम यही discuss करेंगे next class में भी activities in-text questions फिर exercise के questions so that हमारे test तक हमारा chapter complete हो जाए फिर time बचेगा test तो होगा जो उसका time है तब लेकिन उसके यह chapter के बाद हम वापस चले जाएंगे first chapter पर और chemistry और physics जो तुम बोलो तो chemistry और physics पे जाएंगे और उसकी भी activities और in-text question, exercise question complete करेंगे so that हमारे three chapters complete हो जाएंगे और जो रह गया है उसका भी revision हो जाएगा done? okay?